दोस्तो आज तक आपने कई बाइक्स और कारे देखी होंगी लेकिन आज हम आपको जिस चीज के बारे में बताने जा रहे हैं उसके बारे में जानकर सैद आप जरूर चोग जाएंगे दोस्तो हम बात कर रहे हैं एक अमेरिकी कमपनी लेट मोटर्स द्वारा बनाई गई एक ऐसी कार की जो की बाइक और कार का मिला जूला रूप है और जिसे देखने के बाद आप कन्फूज हो सकते हैं कि ये कार है या फिर बाइक कमपनी ने इस टूविलर कार को सीवन नाम दिया है हाला कि इस कार की सही कीमत का खुलासा भी नहीं हुआ है कमपनी 2010 से ही इस प्रोजेक्ट पर काम कर रही है इस कार को बढ़ती ट्रेफिक समस्याओं और प्रदूसर्ण को ध्यान में रखकर तयार किया गया है इस कार का एरोडाइनमिक डिजाइन बेवधी आकर सक है और इसे पूरे विश्यू भर में काफी सरा आ जा रहा है यह एक पूरी तरह से इलेक्ट्रिक कार है जिसमें की 10 किलोवाट की बैटरी का परियोग किया गया है इसकी टोप स्पीड 160 किलोमेटर पर हाओर है और इसे एक बार फूल चार्ज करने पर 320 किलोमेटर तक दोड़ाया जा सकता है वजन में भी यह कार किसी नॉर्मल बाइक के बराबर ही है और इस कार के दर्वाजे भी दोनों तरफ से खुलते हैं और इसमें ड्राइवर के अलावा एक और वेक्ति इसके पीछे की तरफ बैट सकता है इस कार के दोनों टायर्ट में डिस्क ब्रेक का परियोग किया गया है और इसमें लगी हाई पावर इलेक्रिक मोटर्स ब्रेक के समय वेस्ट एनरजी को रिजनरेट कर देती है जिससे की ट्रेफिक में भी रुक रुक कर चलने से इसकी बैटरी पावर पर ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता इस कार की खूबियों के बारे में जितनी बात की जाए उतनी ही कम है इस कार की बोड़ी में मजबूत स्टील और हाई क्वालिटी ग्लास का परियोग किया गया है ये कार बार से देखने में जितनी मस्त है अंदर से उतनी ही कमफर्ट भी है इस कार के बारे में इतना सब कुछ जानने के बाद अब आप सभी लोगों के मन में इस कार को देखकर केवल एक ही सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये कार सिर्फ दो टायर पर कैसे चल पाएगी जब कि ड्रैवर भी इसके बाहर पेर नहीं निकाल सकता तो आखिर ये कैसे अपना बैलेंस बना पाएगी तो दोस्तो आपको बता दे कि ये एक सेल्फ बैलेंसिंग कार है जिसमें की इलेक्ट्रोनिकली कंट्रोल मॉमेंट जैरोस्कोप लगा है इसी जैरोस्कोप सिस्टम की मदश से ये कार दो टैर्स पर अपना बैलेंस बना पाती है और इस कार को सुरक्सा की दरश्टी से भी बहत खास बनाय गया है इसमें सीट बेल्ट्स के साथ ही दो एरबेक्स भी लगाए गए है और टक्कर के स्तिती में ये एरबेक्स और इसमें लगा जैरोस्कोप स्टेबल सिस्टम कार को खत्रनाक जटके और पलटने से भी बचाता है और इसमें बैठे वेक्ति को सुरक्सित रखता है दोस्तो आप इस कार के बारे में क्या सोचते हैं आपको इस कार का कॉंसेप्ट कितना पसंद आया हमें अपने विचार कमेंट कर जरूर बताएं और हम आसा करते हैं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज इससे लाइक और सेर करना ने भूले और अगर आप इस चैनल पर नए हैं और ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो में इंट्रेस्ट रखते हैं तो प्लीज सस्क्राइब दे चैनल